एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो ECI SWITZERLAND T10 का आज के दिन का मैच नंबर यहाँ पर होने वाला है तीन, जो खेला जाएगा फ्रांस और लग्जमबर्ग के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप ईजिली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बात करें यहाँ पर मुकाबले की, चार बजकर पंद्रह मिनट पर मैच स्टार्ट होगा। सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है। 120 से 150 के बीच में एक स्कोर बनता है। एक मैच यहाँ पर हुआ है और उस, उस मैच में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती थी। अब देखो, पहले बात करेंगे फ्रांस की टीम की। फ्रांस की टीम का अभी पहला मुकाबला जो है वो अभी चल रहा है। अब इनकी तरफ से जो बैटिंग ऑर्डर आया है उसके हिसाब से जैन अहमद और यहाँ पर लिंगेश्वरन ओपन करेंगे। जैन अहमद की बात करूँ तो ओवरऑल 16 टी टेन में एक सौ चौंतीस रन, आठ विकेट है, अठारह ओवर डाल के। लेकिन ये देखा गया है कि ये इंटरनेशनल मुकाबलों में ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवाता है। जैसे कि अगर आप देखो तो 2023 के अंदर छः मैच में अड़तीस रन इसके नाम है, नौ का एवरेज है इंटरनेशनल टी टेन में। लिंगेश्वरन की बात करूँ तो ओवरऑल सोलह टी टेन में एक सौ सोलह रन है, दो हज़ार तेईस में छः मैच में छब्बीस है। लेकिन अगर ये ओपन करता है तो विकेट कीपिंग सेक्शन से एक अच्छा ऑप्शन है। मुख्तार गोलामी है, ओवरऑल चौदह टी टेन में दो सौ चौवन दो विकेट है। लेकिन अभी जो छः इंटरनेशनल टी टेन इसने खेले थे हाल ही में दो हज़ार तेईस में, वहाँ पर इसने एक सौ अड़तीस रन किए थे तेईस के एवरेज से। उस्मान रियाज खान है, ये आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देता है। ओवरऑल इक्कीस टी टेन में एक सौ सोलह रन, बीस विकेट है, चौंतीस ओवर डाल के। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी तेरह मैच में तीन सौ सात रन, सत्रह विकेट है। तो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है इसका। नोमन अमजाद है, सोलह टी टेन में इसके नाम एक सौ बयासी रन, बारह विकेट है, पच्चीस ओवर डाल के। और दो हज़ार तेईस में छः मैच में उनतालीस, दो विकेट है, छः ओवर डाल के। ये भी आपको बॉलिंग करते नजर आ सकते हैं। आज जो मैच इनका पहला चल रहा है उसमें इन्होंने पहला ओवर डाला था। सयान वराना कुलासूरिया है, ये उतना खास मेरे को बॉलर लगता नहीं है। छः टी टेन में इसके नाम एक विकेट है, छः ओवर डाल के। और टी ट्वेंटी में अगर आप देखो इनके नाम तो आठ मैच में दस विकेट है, बाईस ओवर डाल के। तो देखो बॉलिंग करवा सकता है, लेकिन अभी जो इसका भी मैं देख रहा हूँ लाइव ओवर भी चल रहा है, चौबीस रन दे चुका है पाँच बॉल पे, मतलब बहुत ज़्यादा मार खाता है। बॉलिंग करवाता है लेकिन रन भी देता है। पिराकाजन प्रभाकरण है, चार टी टेन में पाँच विकेट है, टी ट्वेंटी में तीन मैच में चार विकेट है। देखना होगा बॉलिंग कितनी मिलती है। हैविड जैक्सन को यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है, सोलह टी टेन में अस्सी रन है, दो हज़ार तेईस में छः मैच में पैंतीस रन है। दाऊद अहमद एक बढ़िया लेग स्पिन बॉलर है, इसको आप बिल्कुल टीम में रख सकते हो। सोलह टी टेन में ग्यारह विकेट है, उनतीस ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस में छः इंटरनेशनल टी टेन में छः विकेट है, दस ओवर डाल के। रहमतुल्लाह मंगल है, ये जो है ना अगर पावर प्ले में बॉलिंग करवाता है तो उतना खास रहता नहीं है, जैसा कि आज हुआ भी। इसने पहले मैच में पावर प्ले में ही बॉलिंग करवाया, एक ओवर बहुत रन दिए थे। बारह मैच में अठारह विकेट है टी टेन में। और रोहुल्ला मंगल ये जो है डेथ का इनका बहुत अच्छा बॉलर है, इसको आप टीम में बिल्कुल रखना। छः मैच में आठ विकेट है दो हज़ार तेईस में बारह ओवर डाल के। अभी के लिए मैं यहाँ से पिक करने वाला हूँ टीम में लिंगेश्वरन को रखूँगा, मुख्तार गोलामी, उस्मान खान, नौमान अमजाद को रखूँगा, नीचे से मैं यहाँ पर दाऊद अहमद जाई और रोहुल्ला मंगल को रखूँगा। रहमतुल्ला मंगल को मैं अभी टीम में नहीं रख रहा हूँ। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे एन अमजाद, रोहुल्ला मंगल, एस वर्णाकुला सूर्या। डेथ में आते हैं उस्मान रियाज खान और रोहुल्ला मंगल। सामने जो टीम है यहाँ पर लग्जमबर्ग की टीम है, पहला मैच खेली हारी थी और इनकी टीम की भाई मेरे को बैटिंग बहुत ज़्यादा वीक लगी थी स्पेशली, और बॉलिंग भी ख़राब है। मतलब क्योंकि इनके जो एक्सपीरियंस प्लेयर थे ना, आपने देखे होंगे जो विक्रम विजय जैसे प्लेयर थे वो सब यहाँ पर हैं नहीं, ये सारे नए प्लेयर हैं। अब इनकी टीम पहला मैच हारी थी, ओपन किया था इड पैकवर्ड और विवेक दीक्षित ने। इड पैकवर्ड ने यहाँ पर छः रन किए थे, एक ओवर डाला था, हालांकि विकेट लेस था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये ओपनिंग में आएगा और एक से दो ओवर डाल के देगा। टी टेन में अगर आप देखो तो छः मैच में चौंतीस रन, चार विकेट है, ग्यारह ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी टेन में अगर आप देखो तो सात मैच में दो सौ तेरह, दस विकेट है, बारह ओवर डाल के। तो इसने दोनों जगह पे बैटिंग भी की है और दो दो ओवर की बॉलिंग भी करवाई है। विवेक दीक्षित है, पहले मैच में चार ही रन कर पाया था, ये भी बैटिंग कर सकता है, लेकिन पहले मैच में तो स्ट्रगल कर रहा था। इसने भले ही छः ही रन बनाए लेकिन ये अच्छा शॉट लगाया था, ये जो है खेला था लेकिन स्ट्रगल कर रहा था। डोमेस्टिक टी टेन में चार मैच में एक सौ छियालीस, दो विकेट है, सात ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में सात मैच में एक सौ बावन, नौ विकेट है। बॉलिंग क्योंकि करवा नहीं रहा तो उतना इंपॉर्टेंट मैं अभी इसको नहीं मानूंगा। जतिन मदन भाई भले ही पहले मैच में इसका परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे ना माइनस में आपको सिक्स पॉइंट के करीब दिखेगा, लेकिन इस बंदे ने मतलब पॉइंट देने लायक काम किया था, सौ पॉइंट के करीब। तीन बहुत ही ज़्यादा इजी कैच इसकी बॉल पर छूटे थे, बहुत ही ज़्यादा इजी कैच थे, तीनों बिल्कुल हाथ में थे, तीनों कैच छोड़ दिए। अब आप सोचोगे तीन कैच पकड़े जाते, तीन विकेट होते तो आराम से सौ रन होते। और ये बंदा बैटिंग भी बहुत अच्छी कर सकता है। पुराना रिकॉर्ड भी आप देख लो, ग्यारह टी टेन, दो सौ उनहत्तर, तेरह विकेट है, इक्कीस ओवर डाल के। और दो हज़ार तेईस में चार मैच में एक सौ दो, छः विकेट है, सात ओवर डाल के। और डोमेस्टिक टी टेन में अगर आप जाओगे तो छः मैच में एक सौ इक्यासी, चार विकेट है, बारह ओवर डाल के। तो बैटिंग प्लस बॉलिंग करता है, बिल्कुल मैं टीम में रखूंगा। सी बी सी फिर से आप कर सकते हो। कमल सोखिया है, इसने बहुत इंप्रेस किया पहले मैच में। और सबसे बड़ी बात मेरे को इसको क्या लगी, दो विकेट मिले इसलिए नहीं बोल रहा, इसके आप लाइन लेंथ देखना, स्टम्प टू स्टम्प लाइन डालता है। अगर थोड़ी भी बैटिंग करने वाले ने गलती की ना तो बोल्ड होगा सीधा, और वही चीज़ इसने की थी। बीस रन दो विकेट इसके नाम थे, दो ओवर डाल के। डोमेस्टिक टी टेन में पाँच मैच में अठहत्तर, दो विकेट है। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में सात मैच में पिचासी, पाँच विकेट है। असगार अली छः रन किए थे, डोमेस्टिक टी टेन में आठ मैच में एक सौ अट्ठाईस, पाँच विकेट है, लेकिन यहाँ पर देखो बॉलिंग नहीं करवा रहा। असगार अली है, एक रन किया था, तीन मैच में बारह रन, एक विकेट है। जिज्ञासु पंत ने भी एक रन किया था, पाँच मैच में नब्बे रन है। यहाँ से रुपेश बिंगू जीरो रन किया था, छः मैच में छियासी रन है। यहाँ पर संभवपुरी ये अच्छी बॉलिंग करवाया था, इसने आठवां और दसवां ओवर डाला था, डेथ में आया था और साथ के साथ एंड में आके हिटिंग भी की थी, उनतालीस नोट आउट किया था, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। फिर आएंगे आज से मयंक, इनको भी भले विकेट ना मिला हो लेकिन बॉलिंग इन्होंने भी बहुत अच्छी करवाई थी। बीस not out zero wicket इनके नाम था, दो ओवर डाल के। अभी के देखो इनका डोमेस्टिक टी टेन में चार मैच में दो विकेट है और टी टेन में भी चार मैच में चार विकेट है। अच्छी बॉलिंग करवाता है, स्पिनर है। मिलेद हैम ममंद है, इसको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। एक ओवर डाला था, विकेट इसको मिला नहीं था, रन इसके में भी गए थे। इसके नाम अगर आप देखो तो सात मैच में आठ विकेट है, बारह ओवर डाल के। अभी के लिए मैं यहाँ से पिक करने वाला हूँ टीम में इड पैकवर्ड को रखूँगा, जतिन मदन को रखूँगा, कमल शोकिया को रखूँगा। नीचे से मैं यहाँ पर अपनी टीम में संभव पुरी और मयंक नागेश को रखूँगा। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले स्टार्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे के सोकिया, इड पैकवर्ड, एम महमद और डेथ में आए थे एस पुरी और के सोकिया। एनालिसिस वाला जो पार्ट था इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम मिलेगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो तो वीडियो के टाइटल में आपको जाना है, मोर पर क्लिक करना है, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। अभी के लिए मैंने डेमो टीम में विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है लिंगेश्वरन को, बैटिंग सेक्शन से रखा है उस्मान रियाज खान, मुख्तार गोलामी, एम नागेश। बॉलिंग सेक्शन से दाऊद अहमद जाई, जेड जे मदन, एन अमजाद और के शोखिया को रखा है और बॉलिंग सेक्शन से आर मंगल, ई पैकवर्ड और एस पुरी को रखा है। Captain Usman Riaz Khan, vice captain यहाँ पर के सोखिया हैं, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ दिया हुआ है। धन्यवाद।